प्यारे दोस्तो नमस्कार मैं असित कानुन गो आपका अपना दोस्त मेरे नए यूट्यूब चेनल लाइफ इन विलेज विथ असित कानुन गो में आपका हर्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ दोस्तो आज हम आर्गनिक रेडिश गार्डन में आये हैं दोस्तो एक छोटा सा निविदन है यदि अभी तक आपने मेरा चेनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिपिया एक बार देरे चेनल को सब्सक्राइब करने की क्रिपा करें बहुत महरबानी होगी आईए आगे चलते हैं और रेडिश के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तो रेडिश याने की मूली हम सभी के घर में प्रायह उप्योग में लाया जाता है लेकिन इसके बारे में जानकारी रखना बहुत आवश्यक है ताकि हम इसका सही धंग से उप्योग कर सकें इस बगीचे में जितना भी उत्पादन किया जाता है सब आरगनिक रूप से तैयार किया जाता है ताकि हम अपने घर में इसका उप्योग कर सकें सुबह खाली पेट यदि आप मूली लेते हैं तो बावासिर की समस्या कम कर सकता है मूली सुजन और दर्द को कम करने में मदद करता है इसकी एंटी इंफ्लोमेंटरी गुण सुजन कम करती है और बावासिर में आराम खुजली वर दर्द से रहाद देती है मूली के पत्ते आत के स्वास्त के लिए बहुत ही उपियोगी है और मोटापा कम करने के लिए अच्छे हो सकते हैं पत्तियों में जड़ों की तुलना में अधिक फाइबर होता है आईबर हमारे सरीर के लिए बहुत ही फैयदेमंद है कब्ज को रोकने के लिए अच्छा होता है ताजा मूली का रस पेट में अलसर होने ते रोकता है लाल रक्त कोशिकाओं के नुक्सान को नियंत्रित करता है मतलब जो खुन में आरबिशी होता है उसको नियंत्रित करता है परियाप्त मात्रा में फाइवर और पुशक तत्त प्रदान करता है आपके यक्रित और पित्ता से मने लीवर और गॉल ब्लेडर की सुरक्षा करता है हमारे हिर्दय को ठीक से काम करने में मदद करता है जिससे हिर्दय सम्मंधी बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है रक्त चाप को नियंत्रित करता है यानि ब्लड प्रिशर को नियंत्रित करता है रक्त चाप को कम और रक्त प्रवाह को नियंत्रित करता है सामान्य सर्दी और खांसी कफ और कोल्ड से बचा सकता है और बेसिक इम्मुनिटी सिस्टम रोक प्रतिरोधक शम्ता में सुधार करता है यदि आप हर रोज मूली का जूस पीते हैं इसका मतलब यह है कि आप अपनी तोचा को स्वस्थ रहने के लिए बुस्टर प्रदाम कर रहें मूली में आइरन की मात्रा अधिक होती है इसलिए यदि आप अधिक मूली का सेवन करते हैं और सरीर में आइरन की मात्रा बढ़ने से पेड़ दर्द हो सकती है यह मूली के कुछ नुक्षान है जो इसमें ध्यान देने वाली ध्यान देने की बहुत आवशक्ता है क्योंकि कोई भी चीज अती या बहुत खाने से नुक्सान कर सकती है सरीर में मूली के अधिक सेवन से सरीर में यदि आईरन ज्यादा हो जाए तो उल्टी आ सकती है पेट खराब हो सकता है आपका सरीर में आईरन की अधिकता से चक्कर आने लगते हैं और सरीर में आईरन ज्यादा हो जाए तो ब्लड शुगर लेबल में कमी हो सकती है इसलिए इसका सोच विचार कर उप्योग करना चाहिए झाल झाल सकती है झाल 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 सकती है झाल